नमश्कार नीउस क्लिंगों स्वागत है मेहा मुखंदर अभी मौझूद है जापुर के काफि हाउस में, जहां पर अलग-अलग तपके में काम करने वाले लोग बैठते हैं, चर्चाएं हो तोप काम करने भी घृता ही। पर भी बात करके समझने का प्रयास करेंगे पहले दूसर पहला सवाल यही जो इस चुनाव को अभी तक अब चल रहा है हुआ है जो अभी हां चल रहा है उसको अब कैसे देख रहे हैं इसमें जिस तरह से मुद्दे उठाए जा रहे हैं वो क्या है और आपको लगता है क्या स पर जहां पर अलप संख्यकों की मौब लिंचिंग हो रही है वहां पर कोई आ करके और इसराइल के मुद्दे की बात करें बजाए की उन अलप संख्यकों की सुरक्षा की तो आप सो सकते हैं कि यह चुनाव आखिर लड़ा कहा जा रहा है तो मुद्दे यहां किसान के होने चाहिए दलितों पर होने वाले अत्याचार के होने चाहिए आधिवासियों के अधिकार के होने चाहिए यहां बहुत बड़ी आबादी जो है वो पानी मांग रही है पुर्वी राजस्थान में नहर पर योजना के मुद्दे हैं अलप संख्यकों की सुरक्षा के मुद्द हैं लेकिन वो मुद्धे कहीं पर भी आपको दिखाईने दे रहे हैं यह बिलकुल ही एक अलग ही तरह की चीजे चल रही है जहां के अंदर सरकार से जो लोग आ रहे हैं वो पूरा नफरत और हैट स्पीच दे रहे हैं और समधायों के बीच में कैसे धरार पेदा हो सकती है व किये या वो क्या करना चाहते हैं उस पर व फो और टके हुए हैं तो कुल जमा जनता के मुद्रे इस चुनाव से गायब वह!!" जो केसेज हैं उसके क्या हालात है उसमें कुछ सदार हुआ है चोंकि जो ब болतमान सरकार है वो करी मामलों में दलिट इतैसी होने के दावे करती रही है बार बार और अभी भी उसके लोग करते हैं तो यह सारा मामला क्या है और किस तरह की इस राजनिती चुना वेशल रायस मे अब कहां देखते हैं वो सवाल उठ रहे हैуем या नई उठ रहे तो क्यों नए उठ लemption चुनाओmen बदलितों की बात करें या उटलित मुद्धों पर डलित एट्रसिटिझ पर सवाल उठें यह तो एक हसी है, यह कोई राजनतिक दल इस मुद्धे पर खुल कर बात नहीं करेगा, क्योंकि उनको दलितों के बोटी नहीं दिखते हैं, बाकि और दूसरे लोगों के बोट दिखते हैं, अगर एक्ट्रोसिटी के अगर हम बात करें, तो जहां कहीं भी को एत्याचार होता है, और पूरा गाउं एक तरफ होता है, देखे तो जा पुरा भारती या पुरा हमारा देश जो जातियों बटावा है, पर एक्ट्रोसिटी के नाम पर सारी जातिया एक तरफ हो और विक्टिम एक तरफ है, तो कोई भी सरकार इस मुद्धे बात नहीं करें, हाँ यह तरू दलीतों को उनकी जनसेंख्या के नुपात में पैसा देगी, उनकी विकास के लिए खर्च करने के लिए, और वो एक लड़ाई लड़ी गई दली संहट्रोन की ओर से, और यह राजस्तान में यह गरू की बात है, कि वो राजस्तान में एक कानून बना है, जिसमें सपस्ट लिखा गया है कि जो भी सरकार होगी, वो दलीतों की जनसेंख्या के नुपात में एक पैसा आउंटेन करेगी और उसको खर्च करेगी, पर अभी तक मुझे नहीं लगता है, यह कानून तो बन गया, पर अभी तक किसी सरकार का मुख्य जिन्डे में यह चीज़ें सामिल न नहीं करेगा, क्योंकि उनको लगता है कि दूसरे लोग नाराज जो हैं, जबकि हमारी जो हम बात करें, हम खुद जो हैं, तुल सिटी मता दलीत समुदाए की लोग है, असी परतिसत विदान सभाव में हम बहुत परभाव हो रखते हैं, किसी भी दल्की सरकार बनाने में औ तो हम पर हैं जन सिंक क्याम बारी, पर उनके एजन्डे में हम नहीं हैं कभी भी, क्यों ऐसा, क्यों होता है, उनको लगता है कि ये बोट तो उनकी जेब की बोट है, जैसे कहूं कि कॉंग्रेस के परंपरागत बोट रहे हैं, और बीजेपी ने एक सुबुका छोड़ा है क राजस्तान में कि डली तो प्रत्याचार नहीं सहेगा राजस्तान, अरे बहां, अट्याचार करने वाले कौन लोग हैं, आपने तो अट्याचार करने वालों को पना दिया है, बीजेपी ने अभी क्या किया, जिस आदमी ने, गिराज मलिंका ने, अनुसे जाती के एक अधिकारी के साथ मार पीट करें और पूरे समुधाई ने एक महीने तक पूरे राजस्तार में गूम-गूम करिये कहा कि कोई भी राजनितिक दलितों प्रत्याचार करने वाले विक्तिकों प्रवमिद्वार बनाएगा तो उसका हम विरूत करेंगे कॉंग्रेस ने थोड़ा प्रेसर दलितों के प्रेसर को माना उन्होंने गिराज मेलिंगा को पना टिकेट नहीं दिया तो बीजेपी ने उसको देखिया आप ताजुब की बात देखिये जिस रात आदमी ने कॉंग्रेस छोड़ी उसी रात बीजेपी में सामिलवार उसी रा तो आप पत्रकार के तोर पे सोतंदर रूप से बहुत सारी चीज़े देखते तो आपको यह चुनाव भी तक कैसा लग रहा है और क्या जो मुद्दे उठ रहे हैं जो बहुत जरूरी ऐसे कौन से मुद्दे जो आपको लगता है चुनाव से भी तक गायब रहे हैं मैं पिछले तीने एक महिने से राजस्तान के अलग-अलग इसो में गोहुम रहा हूँ और सामाजी के राजनितिक लोगों से मिल रहा हूँ आम जन से विवाचीत कर रहा हूँ तो यहाँ एक अलग-अलग पोकेट से है, अलग-अलग पोकेट पे अलग-अलग मुद्दे हैं, केंदर से बैठके जो दोनों बड़े राजनितिक दल है, वो अपने तरीके से एक नरेटिव चलाते हैं कि राजतान चुना में साब मुद्दे यह हैं, असल में जैसे इन्हों होगा, feedback आएगा, परभारी लगाए जाएंगे, तो ये ऐसा कौन सा पैनल बना था, ऐसा कौन सा सर्वे हुआ था, ऐसे कौन से परभारी लगेते हैं, जो रात में तीन गंटे में एक वक्ति को दूसरी party में लेकर के टिकेट भी दे देते हैं, यानि कि सब जूट है, इस बार एक राजस्तान में थोड़ा सा परिवर्तन मुझे नजर आ रहा है, कुछ जो सेत्री अदल है, या जो छोटी party आ है, वो party या अलग-अलग शेत्रों में कुछ अच्छा करती हुई, मुझे नजर आ रही है, जैसे RLP और आजाद समाज party का एक गटबंदन हुआ है, CPM कुछ सीटों पर थोड़ा मजबूते में दिख रही है, 17 पर लड़ रही है, लेकिन मजबूती उनकी 4-5 सीटों के उपर है, फिर दक्षिनी राजस्तान में एक बड़ा बड़ा परिवर्तन है, जो अभी दो विदायक हैं, लेकिन इस बार वो सीरियस कंडिडेट्स हैं, उनके 12 सीटों पर, बाब party, बारत आदिवाशे party, वो एक बड़ा पक्ष है, ऐसे करके ये 4-5 दल ऐसे हैं, जो इस बार खेल में थोड़ा सा twist लाने वाले हैं, बाकी neck to neck fight है, बीजेपी Congress की, और वही है, जो काशिराम जी ने कहा था, सापनात नागनात वाला किस्सा, तो ये आए चाए वो आए, राजस्तान में अभी तक उस तरीके की राजनीती नहीं है, जैसी यूपी अभिहार में हैं, उस तरीके का सैफरिनाइजेशन भी नहीं है, कोशिस की जा रही कि कम्मिन्यल पॉल्टिक्स को पेनिट्रेट किया जाए, इस तरीके के कंडिडेट भी दिये जा रहे हैं, बालकनात को दिया गया, हवामेल से एक वो कथावा चके उनको टिकेट दिया गया, जो हिंदू राष्ट की बात करते हैं, या कन्ययलाल के मामले को उठा करके एक वो किया जाता है, तीजारा में कोई कहता है कि मजजिदों और गुर्दुवारे बन रहे हैं, जो गलत उस तरगे का वैयान भी आता है, हाला कि उस पर बैक पूट पे जाना पड़ा उनको, लेकिन मजजिद के उपर उन्होंने नहीं बोला कुछी, बीज़िपी ने एक भी मुसलिम कंडिडेट नहीं उतारा, तो एक तरीके की कोशिस तो है, यहाँ कमिनल पॉलिटिक्स को भी पेनिट्रेट करने के लेकिन वो उतनी नहीं है, कास्ट एट्रो सिटीज बहुत ज़्यादा है, यह सच्चाई है इस राज्ये की, जातिवादी राज्ये है, सामंतवादी सोच का राज्ये है, महिलाओं के खिलाब भी यहाँ पर जो अपराद है, वो उसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, कांकरी डूंगरी में एक आंदोलन में, एक मामले में साथ अजार लोगों के उपर FIR है, अब उसके उपर कोई बात नहीं कर रहा, जो पेपर लीक पर करन को लेकर आंदोलन कर रहे थे, फिर एस्टन राज़स्तान के अनाल तो पॉलिटिकल पार्टीज दोनों पॉलिटिकल पार्टीज मिला जुला सा खेल चलता है इस तरीके का मुझे चीज समझ आई डाइवेसिटी को रेस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं ठीक आपने जो डाइवेसिटी और बात करी दलित एक्रों सेटी को लेकर जो यहां बढ़ रहा उसका कुछ असर देखते हैं कुछ बदलाव आया है कि बीएसिप जैसे सारे विदाय कॉंग्रेस में चले गए थे एक परिवर्तन इस बार यह है पहले यह होता था कि दोनों पॉलिटिकल पार्टी से जो कोई दंदार कंडिडेट है वो टिकेट नहीं मिल रहा है तो आखर उस बार यह देखने में आ रहा है कि उस तरीके के मजबूत कंडिडेट जो है वो आजाद समाज पार्टी की तरब दी जाने लगए तो बहुत खुले में प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि क्या होगा लेकिन कुछ अचंबित करने वाले परिणाम हो सकते हैं यह वैसे ही जैसे बसपा के छे वो आते थे लेकिन एक और बात है इसमें बसपा का एक फिक्स वोट बैंक है चो कमिटेड वोट बैंक है उस कमिटेड वोट बैंक को कितना आजाद समाज पार्टी की तरब गुमाया जा सकता है वो भी और वो भी रीजन वाइस डिफर करता है ब्रज के शेतर का कुछ फाइदार एलपी को हो सकता है इस्टन राजस्थान में कुछ अलग है यहां जैपुर रीजन में अलग है अगर जब बात हो रही थी दले तत्याचार को लेकर और बाकी राजनीती को लेकर इस पूरे चुनाव को अगर देखे के इंद्रित करके भी और वैसे भी इस पूरे समाजिक संग्रेक्टना में राजस्थान के अंदर दलितों की स्थिती क्या है उसको अब कैसे देखते हैं चोंकि जो पांच साल की सरकार अदलती बुलती रहती है उस दोरान क्या कुछ बाकी लोग का बदलाव हुआ है कुछ अलग देखते हैं के दोनों में कुछ नई जनरेशन आ रही है वो जनरेशन अब सवाल पूंच रही है पॉलिटिकल पार्टियों से भी कि हम आपकी पार्टी में कहां हैं क्या हम के वल आपका जंडा उठाने के लिए जाजम बीचाने के लिए आपका नारा लगाने के लिए हैं या हम आपके एक तरीके से बंध तुम्हारा नहीं चलेगा, मुझे लगता है कि राजस्तान की दलितों को अब दोड़ा-दोड़ा समझ में आ रहा है, तो ये जो नए किस्म के बनते वे समिकरण हैं, ये समिकरण कम से कम इस चुना में ये स्तापित करेंगे, कि ये जो दलितों का वोट है, 18% जो आबादी है ये सरकारें बनाने बिगाडनेंग में सक्सम हैं, और ये अब केवल वोट नहीं देंगी, बलकि ये अपना भागीदारी भी मांगेंगी, और कुछ चीजें बदलाओ के लिए भी काम करेंगी. इस चुनाम में जो बेसिक मुद्दे सिक्षा, स्वास्त या बाकी सवाल है, या समाज की आर्थिक संग्रचना है, वो किस तरीके से देख रहे हैं, और सामने आ रही है, उस पर बात हो रही है क्या? यह जो पूरा खेल है, बावकता पर ही चल रहा है, बीजी पी तो गह रही है कि दली तो पे त्याजार हो रहे हैं, बोर्दू, कोंग्रेस गह रही है कि हम आपके लिए कुछ गर देंगे बोर्दू, पर जो सिक्षा पर कोई सवाल नहीं उठ रहा, आपके सुर्क्षा पर क बात नहीं और यह भी तो एक बेड़ चाल होती है ना, बेड़ की रूप में कि आप बोर्दू, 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 अरे भाई, आप समझने लगा है समाज, आप बहु खुले तोर पर कह रहा है, अब राजस्तान में समज्टिक निया यात्रा हुई, समज्टिक निया राजनितिक फार्टी है हम तो यह कह रहे हैं अगर सरकार खान पत्फर कोध अजके बाद आगर सबनाम को अगर आधारा जगे नियुक् झे ड़ेता बेंगे अगर सरकार किसी पहली बार राजिस्तान का दली समुदाय राजनतिक पार्टियों को यह कह रहा है कि आपको हमार एजन्डी पर आना पड़ेगा एजन्डा हमने ते किया है तो यह बदलाव तो दिखने को मिला है और इस तरह के और तमाम वीडियो या मुद्दो या धारित वीडियो होंगे अभी के लिए इतना ही बस धन्यवाद